दोस्तों मार्केट में geyser के तीन वेरिएंट अवेलेबल हैं। एक होते हैं सोलर वाटर हीटर geyser, दूसरे होते हैं गैस वाटर हीटर geyser और तीसरे होते हैं इलेक्ट्रिक वाटर हीटर geyser. इसमें भी आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक होते हैं स्टोरेज वाटर हीटर geyser और दूसरे होते हैं instant water heater geyser. दोस्तों इलेक्ट्रिक वाटर हीटर geyser जो है वो कंज्यूमर की सबसे पहली चॉइस होती है। दोस्तों अगर ऐसे में आपने प्लान कर लिया है अपने लिए एक इलेक्ट्रिक वाटर हीटर geyser लेने के लिए और आप कंफ्यूज हैं इंस्टेंट वाटर हीटर geyser और स्टोरेज वाटर हीटर geyser के बीच में, तो दोस्तों ये वीडियो केवल और केवल आप ही के लिए है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर हम आपको इंस्टेंट वाटर हीटर geyser का comparison storage water heater geyser के साथ में करके बताएंगे और साथ ही बताएंगे आपको कुछ ज़रूरी इंपॉर्टेंट बातें जो कि आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो please subscribe our channel and press the bell icon. दोस्तों अब हम इन दोनों ही geyser के बीच में कंपैरिजन को शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे साइज़ के बारे में। तो दोस्तों storage water heater geyser size में बड़े और हेवी होते हैं और ये इंस्टॉल करने में थोड़े से मुश्किल होते हैं। वहीं पर दोस्तों इंस्टेंट वाटर हीटर geyser की बात करें तो ये साइज़ में छोटे, कॉम्पैक्ट और पोर्टेबल होते हैं और ये ईजी टू इंस्टॉल होते हैं। वहीं पर कैपेसिटी की बात करें तो दोस्तों स्टोरेज वाटर हीटर geyser आपको 6 लीटर से लेकर 25 लीटर तक की कैपेसिटी के देखने को मिल जाएंगे। वहीं पर इंस्टेंट वाटर हीटर geyser में दोस्तों आपको 1 लीटर, 3 लीटर और 5 लीटर के वेरिएंट देखने को मिल जाते हैं। वाटेज पावर की बात करें तो दोस्तों स्टोरेज वाटर हीटर geyser 2000 वाट से शुरू हो जाते हैं और मैक्सिमम किसी वाटर हीटर geyser में दोस्तों आपको 3000 वाट तक का पावर भी देखने को मिलता है। वहीं पर इंस्टेंट वाटर हीटर geyser दोस्तों आपको 3000 वाट से देखने को मिल जाएंगे और मैक्सिमम 4500 वाट तक इनका वाटेज पावर आपको देखने को मिलता है। वहीं पर प्राइस की बात करें तो दोस्तों स्टोरेज वाटर हीटर geyser थोड़े से महंगे होते हैं compare to instant water heater geyser. और इंस्टेंट वाटर हीटर geyser दोस्तों प्राइस में जैसे कि आपको पता है कि काफ़ी अफोर्डेबल होते हैं और इन्हें हर कोई अफोर्ड कर सकता है। वहीं पर दोस्तों बात करें यूसेज की कि इन दोनों में से आपको कौन सा लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपका यूसेज ज़्यादा है, आप शावर में नहाना पसंद करते हैं या फिर आपके घर में मेंबर्स ज़्यादा हैं, तो फिर आपको एक स्टोरेज वाटर हीटर geyser लेना चाहिए क्योंकि इनमें कैपेसिटी आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। जैसे कि बहुत से लोग दोस्तों शावर में नहाते हैं और वो बहुत काफ़ी देर तक नहाते हैं, तो ऐसे में स्टोरेज वाटर हीटर geyser आपके लिए एक बेस्ट ऑप्शन रहता है। वहीं पर दोस्तों अगर आपका यूसेज काफ़ी कम है और केवल आप किचन के बर्तन को साफ़ करने के लिए या फिर नहाते हैं तो केवल पानी जो है वो बाल्टी में लेकर नहाते हैं, कम पानी से आपका काम चल जाता है, तो इंस्टेंट वाटर हीटर geyser आपके लिए एक अच्छी चॉइस रहते हैं क्योंकि प्राइस में तो आपको सस्ते देखने को ही मिलेंगे। साथ में दोस्तों ये इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी कम करते हैं। वो कैसे, वो मैं आपको आगे बताता हूँ। दोस्तों इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन वैसे तो आपके यूसेज पे डिपेंड करता है। सपोज आपने एक 3000 वाट पावर वाला geyser लिया, चाहे वो इंस्टेंट हो या फिर हम बात करें स्टोरेज वाटर हीटर geyser हो, तो दोस्तों सीधी सी बात है स्टोरेज वाटर हीटर geyser में कैपेसिटी ज़्यादा होती है, उससे ज़्यादा पानी गर्म करना होता है तो उसको थोड़ा सा समय लगता है और वो स्लो पानी गर्म करता है, क्योंकि उसकी वाटेज भी as compare to instant water heater geyser आपको कम देखने को मिलेगी। किसी किसी वेरिएंट में आपको 2000 वाटेज पावर भी देखने को मिलता है और किसी किसी में 3000 वाटेज पावर भी देखने को मिलता है। तो दोस्तों वो ज़्यादा देर तक मेहनत करेंगे, ज़्यादा देर तक पानी को गर्म करेंगे, तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी ज़्यादा ही करेंगे। वहीं पर इंस्टेंट वाटर हीटर geyser जो है वो मैक्सिमम 1 से 2 मिनट में पानी गर्म कर देते हैं और अगर आपका सिंगल टाइम यूज़ है या फिर आप कम यूज़ करते हैं तो सीधी सी बात है कि आपको वाटेज पावर ज़रूर ज़्यादा मिल रहा है लेकिन आपका यूसेज कम है, तो यहाँ पर आपको इंस्टेंट वाटर हीटर geyser जो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कर रहे हैं वो कम ही करेंगे। कुल मिलाकर यूसेज के ऊपर डिपेंड करता है आपका इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन। सपोज अगर आपके पास इंस्टेंट वाटर हीटर geyser भी है लेकिन आप बार बार पानी उसमें गर्म करते हैं या फ्रिक्वेंटली गर्म करते ही रहते हैं, तो सीधी सी बात है दोस्तों उसका वाटेज पावर ज़्यादा है, वो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन भी ज़्यादा ही करेगा। ओवरऑल दोस्तों ये है कि आपके यूसेज पे डिपेंड करता है आपका इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन। अब हम एक कैलकुलेशन से समझ लेते हैं सब दोस्तों। सपोज अगर आपके geyser का जो वाटेज पावर है वो 1000 वाट है, तो दोस्तों अगर आप 1 घंटे वाटर हीटर geyser को चलाएंगे तो वो 1 यूनिट कंज्यूम करेगा। वहीं पर दोस्तों अगर आपके वाटर हीटर geyser का जो वाटेज पावर है अगर वो 2000 वाट है तो दोस्तों सीधी सी बात है 1 घंटे में 2 यूनिट कंज्यूम होगी। 3000 वाट है तो 3 यूनिट कंज्यूम होगी। तो इस तरीके से दोस्तों डिपेंड करता है आपके यूसेज के ऊपर कि इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कितना होगा। दोस्तों इस डिटेल कंपैरिजन के बाद अब आपको ये समझ में आ गया होगा कि इन दोनों ही geyser में से आपको कौन सा geyser अपने लिए परचेस करना है। वैसे दोस्तों अपकमिंग डेज में हम स्टोरेज एंड इंस्टेंट दोनों ही वाटर हीटर geyser के ऊपर इंडिविजुअल वीडियोस लेकर आने वाले हैं। तो दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आपको हमारा ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इस वीडियो को अपना प्यार देना मत भूलिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को अपने फैमिली फ्रेंड्स मेंबर के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। तब तक दोस्तों अपना ध्यान रखिए, अपनी फैमिली का ध्यान रखिए और बहुत बहुत खुश रहिए।